आज हमारा पैंगॉंग लेक पे लास दिन है कल हमने बहुत सारा फोटो शूट किया और आज सुबह सुबह हम लोग निकल रहे हैं हमारे एक लड़के की तभे थोड़ी बहुत खराब है आश्रे की जो बहुत जादा सरदर्द हो रहा है और रूठ नहीं पा रहा है प्रॉप सीथे पहुंचेंगे हम लोग ले सो फाइनली बाई बाई पैंगॉंग लेक हम लोग जा रहे हैं अब लेकी तरफ क्योंकि काफी जादा फोटो वगरा क्लिक हो गई यहां पे और बहुत ही जादा इंज्वाय कर लिया हम लोगों ने बस दिकत सिर्फ एक चीज की हुई कि ह हमारे साथ जो एक फोर्थ लड़का था उसकी तब्या थोड़ी सी डाउन हो रही है क्योंकि हाई एल्टिट्यूट भी आने के बाद सर में दर्द शुरू हो जाता है और जिनकी कैपसिटी होती हो जेल ले जाते हैं जो नहीं जेल पाते हैं उनकी हालत बहुत खराब हो रह ही है और हाई एल्टिटूट बरदास नहीं कर पा रहा है बिल्कुल भी तो हम लोग वापस जा रहे हैं बागी हम तीनों लोग बिल्कुल चंगे हैं कोई दिक्कत नहीं क्योंकि हम लोग के आदत हैं हम लोग अक्सर जाय करते हैं ट्रेवलिंग किया करते हैं तो हम लोग ब सुरू हो गई है मौसम देखो कितना जादा ठंडा हो गया मतलब और इन लोग को इतनी जादा ठंड लग गई कि लोग पढ़े पहनने लग गए एक लड़का जो मारे साथ था वो एक कार में बठा के हमने आगे भेज दिया है बाकी यह लोग जल्दी से कपड़े पहन ले सनो बहुत ज्यादा है यह देखिए यहां पर नाम लिखते हैं अपना है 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 अने तो यह रहा मेरा नाम टेंटना डू सब्सक्राइब लाइक एंड सेयर हम लोग पिछली बार आये थे तो भी बहुत अग्राइब स्नोफॉल हो रहा था और चांगला में वापस जाते हो फिर से तक्राइब स्नोफॉल होने लगा है आप देख सकते हो यह और रास्तों में स्लस्ट बहुत आ गया है बहुत ज्यादा गाडियन स्लिप करने लग बिल्कुल इस मौसम को लेकिन हम बाइक पे है हमाई पटी पड़ी है यह मस्ट नौफॉल हो रहा है यह देखो लॉंडो की पटी पड़ी है कुछ नहीं मजे में है ऐसा सिफ कामरेक सामने कह रहे है बागी यह रहा स्नोफॉल इस स्नोफॉल से अपना पुराना रिस्ता है करता हमें हम लोग और यहां हम अ पर श्रू शुरू हो चुका है लास्ट डिम आये तो हैई की न्यापाई थी स्नोफॉल बहुतरा था बहूत ही गतर था अभी हम लोग वापस लोटरेल आए तो फॉर स्नोफॉल पाल श्रू हो गया और ऐसा फॉल हो और कि रश्यों सक्ता तो यहाँ पर 40 km से यहाँ से ईहाँ से पेंगान 40 km से वगरा सारी चीज़े हो और इसमें थोड़ी सी बालगणी मिल जाती हाला कि बालगणी का कोई यूज नहीं है इसकी लेकिन बालगणी मिल जाती है यह रेखिए समझ रहा है और ऊपर ले पैलेस भी है पैंगॉंग से ले तक का सफर बहुत ही कठिन था मतलब पूरे राज़त यह तो आगे और इतनी सारी कठिन परिस्तितियां जहलने के बाद फैनली हम लोग ले पहुंच चुके हैं और इसी वज़ए से मैंने कोई व्लॉग नहीं किया रास्ते भर में क्योंकि यार सांस ना उपर नीचे हो रही थी बोल नहीं बार रहे ता इसलिए व्लॉग भी न में चलाने वाला मेरा मूड नहीं है यह चलाएगा मेरा हेलमेट पहन के मैं पीछे बैट के मस्त आपको नजारे दिखाएंगा और व्लॉग करूंगा अरे भाई कळाना नहीं जा तो रहते फोटो शूट कराने लेकिन इनको भूक लग गई इन्हों नहीं पहले खा लेते ह तो पहर के तीन बच गया है दो जगे जाना था और इनोंने कहा आधे गंटे रुक लेते हैं आधे गंटे में तीन बच चुके हैं देखते हैं कहा जा पाते हैं इनके चिकल लॉलीपॉप क्यों थे हमारा पीजा खतम हो गया था आइसा कुछ सीन नहीं है यह चले गया थे अब देखते हैं और निकाल दी गई है हो ताल और आगए उदर्ग सैनल तो पीजास परेसर आगा आगा अब देख ते कह जा बाते हैं तो गाडी की हावा निकाल ती गई है लग पहा ही प्ते जिकल थी तो इनकी कंट है इनक Wow यहा थी ते हर दो ओनर निग रही चया हाँ तो जब हम लोग 2017 में आये थे लाज टाइम तो यहीं पर फोटो शूट कर आया था और इस ताइम ये अरिया काफी ज्यादा डिवलप हो गया है और बहुत ज्यादा घर वर बीच में बन गया है और यह कारू से लगबग तीन-चार किलोमेटर पहले की जगह है यहां पर जो अच्छी फोटोस आई थी तो अम लोग ने सोचा यहीं पर चलके कुछ फोटोस क्लिक करा ली जाए अब हमारा टास्क ही है जो लास्ट टास्क था कि यह छोटी सी जो करसे की जल spent कर वादा और यह ये जो बह रही है इसको टोटास कर टता जाए तो इसको कैसे क्रोस कर न यह देखना पोड़ेगा लाच्त तोड़ा सा तफ हो गया था लेकिन क्रॉस कर गया थे तो इस बार भी क्रॉस करी जाएंगे देखते हैं फाइनली हम लोग ने उस पार जाने का रास्ता डूंड लिया है बहुत मुस्किल से यह रहा है चलो रिसी पहले तुम जाओ है क्या कहता है तो जाल दी जा दखो दखेल जाला करी série है कि रखेल है बस बार घ्रोमट भी कुरम दो चलो जल्दी चलो जल्दी जलोग जा रहूं कैसे क्यों बंद्स क्या टो यह तो Это 네 है जो सिंफल इस में धर रहा है जल्दी याओ यार बच गया चड़ोगे कैसे चड़ोगे कैसे रिवर के किनारे पहुच चुके हैं यह देखिये मस्त नदी बहे रही है और रिशी अभी भी वही खड़ा है अब इस लोकेशन पे इस मज़ेदार लोकेशन पर हम क्लिक कराएं गया चिची फोटो जिनको फोटोस देखने हैं इस्टाग्राम पर फॉलो करो प्रोमोशन बहुत जरूरी है जल्दी जाओ फॉलो करो मिलते हैं तोड़ी देर के बाद फोटो शूट के बाद बहुत सारी फोटो यहां क्लिक हो गई और आप जाने का समय आ गया यहां से हम लोग ने सुचा तक करदुंगला जाएंगे लेकिन अब अल्लेडी साड़े पांच हो चुका है तो अहां तक पहुंसते पहुंसता है अधिक हो जाएगा तो जाने का कोई मतलब नहीं बनता है अधिक है और अधिक है और दूप जैसे है हमारे साथ यह जादू हागिया जादू अभी अभी यह में करताब करेंगा और अम लोग बहुंसते जाएंगे और यह मौसम देखो सामे पानी किरने आला बहुत तकड़ा अल्किल की बुन्दा बांदी हो रही तो फटा पढ़ि जाओ, फैले, रिसी फैल, रिसी फैल, मज़ा दे सबको, बच गिया, तुम भी जाओ, तुम भी फैलो, तो मेरे पीछे जो रोड देख रहे हो, इस पर भी बहुत सारी फोटो दूमने क्लिक कर आई हैं, और अमने सोचा अभी तुरह सब टाइम में तो आम ख़दुंगला तो जा सकते हैं, अजब जितना कवर कर पाएंगे, उतना कवर करेंगे, रास्ते में हमें अच्छे सीन मिल तो अभी जा रहे हैं ख़दुंगला की तरफ, अभी अधेरा नहीं हुआ है पहाड़ों में, समझ लो, हम लोग चले जा रहे हैं ख़दुंगला रोड पे, बन लाइफ, बोदे को फागा जा रहा है, जहीं चबाओ, सामने देखो क्या बर्स है, अच्छे से लिकर पा रहा होगा इतना सेक्सी बहुता बट फटा ठटा, नौर रतर से भी ज्यादा ठटा तो रास्ते में लोकेशन मिली है, यहां से यह बहुत ही खूबसरत पहाड दिख रहे हैं, और यहां से फोटो बहुत ही सेक्सी आ रही है, यह देखो फोटो किछा रहा है, ऐसे फोटो किछाएंगे, पीछे से पहाड आएंगे, आप खोलो, बहुत ही आउसम व्यू है, क्योंकि रास्ता बहुत ही जादा कराब है, आज ता कभी इतना ऊपर नहीं आएं जिन्दगी में, करीद 17 किलो मेंटर बचा है, खरदुंगला बस, और यह देखो, अब नीचे देखो आप कि तरह, हम लोग वहां से आएं, वह जब फोटो यार, तो यहां से आप चाहेंग और फिर रेस्ट करेंगे, बाकी मिलते हैं जल्दी, तो कल शाम को हम लोग वापस आके रूम पे आराम से सो गए थे, बहुत ठक है इस वज़े से नीद आगी बहुत जल्दी, और आज मार्निंग की हमारी वापस की फ्लाइट है, आज हम जा रहे हैं सुबह सुबह नव तो वहां से हमें डैली लेंड होना जल्दी से, तो फटा फट सारी प्रेशन हो गई है, सारी पैकिंग हो गई है, सब लोग बिल्कुल रेडी है और अभी हम निकल लें, यहां से टैक्सी करेंगे, टैक्सी करने के बाद सीधे एरपोर्ट, फाइनली हम लोग गुरगाओं सामान लेने में बहुत टाइम लग गया, बहुत देर बात सामान आया, पूछो परिसान हो गया थे, मतलब बहुत जादा टाइम लग जा सामान निकालने में, फिर ओला की हमने, एक कैंसी लोगे, दूसरी ओला करके, हम लोग फाइनली वापस वहीं आ गए, जहां से हमने ज कमें फूसरो